बुधनी उप्चिनाव को लेकर बड़ा अपडेट आपको दे देती हूँ जहाँ पर रमाकान भारगव प्रत्याशी हो सकते हैं शेत्र से भाच्पा के प्रत्याशी भारगव हो सकते हैं होटिंग पोस्टर की तयारिया शुरू हो चुकी है जगा जगा भारगव के पोस्टर लगने शुरू हो चुके हैं रमाकान भारगव होंगे बुधनी वदान सबाश्चेत्र के भाच्पा प्रत्याशी ऐसा लग रहा है क्योंकि संकेत ऐसे मिल रहा है सुबक की बड़ी खबर बुधनी साब को बता रहे हैं रमाकांत भारगव के पोस्टर लगने बुधनी में अलग-अलग जगा शुरू हो चुके हैं लोगप्रिय प्रत्याशी भया रमाकांत भारगव पोस्टर देख लीज़े यही पोस्टर है जिसके वज़े से यह संकेत मिल रहे हैं कि क्या बुधनी उप्चुनाव सीज के बी रमाकांत भारगव इनके पोस्टर बता रहे हैं और यह माना जा रहा है यह संकेत मिल रहे है कि बुधनी उप्चुनाव के जो प्रत्याशी भारती जुनता पार्टी के होंगे वो रमाकांत भारगव हो सकते हैं शर्मा जादा जानकारी के साथ बुधनी से लाइब जुट चुके हैं तो अक्षे बताईए क्या वाकई में रामाकान भारगवी बीज़ेपी के प्रत्याशिये बुधनी सीट के लिए देखिए राइब राइब जुट चुके हैं लेकिन जब हमारी भाजपा जिनाहा अध्यक्ष रभी मालवी से बात हुई तो रभी मालवी के दोरा बताया गया कि भाजपा जो है काफी अनुसास भाली पार्टी है और इसमें जब तक नाम की घोशना नहीं होती है जब तक प्रत्यासी भी ते नहीं माने जाते हैं और हम बिल्कुल इस मामले की जाच करवा रहे हैं कि यहां पोस्टर किन वेक्टियों द्वारा लगबाए गए हैं और जो असाफ तोर्पर कहना है कि भाजपा की अंतर कला जो है वहाँ masa की जो रमाकांथ भारगाव है उनकी शिवरासिंग चोहां से कितनी नजदीकियां है यहां किसी से कोई छुपी हुई नहीं पर भार्टी बिधाई की कर्टिकर नहीं देए यही वज़ा है शिवरासिक जहर के करीबी है रामकान भारगव इसलिए ये लगातार संकेत भी मिल रहे थे कि क्या हो सकता है हो सकता है उसके बाद पोश्टर जारी हो चुका है तो उसके बाद लोग सवाल तो खड़े करेंगे तमाम जानकारी के शुक्रिया आप